तो गाइज मैंने जस्ट अभी video editing Nothing Phone 1 की रिव्यू वाली कंप्लीट करी है एंड ऑनेस्टली बताऊं ना गाइज, अभी तक मैंने यूट्यूब पे इतनी डिटेल में इस फोन के कैमरा की वीडियो नहीं देखी। तो जो लोग इस फोन को खरीदना चाहते हैं, जो भी इस फोन के बारे में जानना चाहते हैं, एक बार ज़रूर देखिए पूरी वीडियो। बहुत कुछ आपको डिटेल में इस वीडियो से जानने को मिलेगा, स्पेशली कैमरा के बारे में। Now let's see the video. Nothing phone 1 मतलब एप्पल ब्रांड के अलावा जिसके फ़ोन एक डेढ़ लाख रुपए के आते हैं, बहुत एक्सपेंसिव फ़ोन है। इसके अलावा एक इकलौता मैं ऐसा ब्रांड देख रहा हूँ जिसके इतने ज़्यादा चर्चे हैं। इवन मेरे को इंस्टाग्राम पर भी इतने सारे डीएम आए कि यार इसका Camera Test करो, बहुत चर्चा है, ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, आप बताइए प्रोफेशनल टेस्ट करके कैसा इसका कैमरा है। तो गाइज मैंने इसको ऑर्डर कर ही दिया फाइनली, और बड़ी मुश्किल से मिला क्योंकि आउट ऑफ स्टॉक बहुत रहता है फोन, I don't know ऐसा क्या है। तो फ्लिपकार्ट से मैंने हाल ही में इसको ऑर्डर किया, तीन चार दिन चला के देखा और अब मैं इसका कैमरा रिव्यू लेके आया हूँ। और आज की वीडियो में मैं इसको डिटेल में बताने वाला हूँ कि इसका कैमरा कैसा है। और एक और बात बताऊँ, मजा नहीं आया, मजाक कर रहा हूँ गाइस, बिल्कुल मजा आया। जेन्युइनली बताऊंगा क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या मेरे को बेकार बात लगी। वीडियो के एंड तक आप खुद देखेंगे, आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि सैंपल्स कैसे आए हैं, फोटोज क्वालिटी कैसी है, वीडियो कैसी है। आइए बिना टाइम वेस्ट करें वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसके सैंपल्स वगैरह, बाकी सारी चीजें कैसे काम करते हैं, किस तरह का कैमरा है इस स्मार्टफोन का। सबसे पहले मैं आपको इसका User Interface दिखाता हूँ, आपको एक क्लीन आइडिया हो जाएगा कि इसका User Interface या फिर कैमरा जब आप ओपन करेंगे आपको कैसा फील मिलने वाला है, कौन कौन से फीचर्स हैं, कैसे आप यूज कर सकते हैं, वो सारी जानकारी आपको मैं पहले दे देता हूँ ताकि आपको इजीली अंडरस्टैंड हो जाए कि इसके अंदर कैसा जो है ऑपरेटिंग सिस्टम है कैमरा का। तो कुछ इस तरह का User Interface है इसका। और सबसे पहले मैं आपको यहाँ से मोड से दिखा दूँ। सबसे पहले आपको स्लो मोशन देखने को मिलता है, जिसमें आपको दो मोड देखने को मिलेंगे, एक है वन एक्स और एक टू एक्स का। और उसके बाद गाइज आप वीडियो मोड सेलेक्ट कर सकते हैं, उसमें आपको पॉइंट सिक्स यानी कि वाइड एंगल देखने को मिलेगा, या फिर वन पे जा सकते हैं, वन एक्स या फिर टू एक्स, आपके ऊपर आप, आप कौन सा मोड चूज करना चाहते हैं। और उसके बाद है next photo mode. Photo mode में भी आपको सेम पॉइंट सिक्स, वन और टू इस तरह से देखने को मिलेगा। एंड गाइज वीडियो मोड में अगर आपको रेजोल्यूशन सेट करना है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे वन जीरो एट जीरो है, इसके बाद मैंने फोर के कर दिया और फोर के के बाद आप वापस से वन जीरो एट जीरो कर सकते हैं। और यहाँ पे गाइज फोर के में थर्टी फ्रेम पर सेकंड की स्पीड ये सपोर्ट करता है, तो ऑल रेजोल्यूशन आप यहाँ से सेट कर सकते हैं और फ्रेम रेट आप यहाँ से इसके साथ में सेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइज आपको फोटो मोड यहाँ पे देखने को मिलता है और यहाँ पे आप स्वाइप डाउन वाले बटन को दबा के यहाँ पे जो है बारह मेगापिक्सल या फिर फिफ्टी मेगापिक्सल अपने हिसाब से जो है एडजस्ट कर सकते हैं कौन सा आपको मोड चूज करना है। एंड गाइज नेक्स्ट है पोर्ट्रेट मोड, और इसमें आपको अपर्चर सेट करने के लिए यहाँ पे जो है फीचर मिलता है कि कितना आप अपर्चर सेट करना चाहते हैं, कितना बैकग्राउंड ब्लर आप करना चाहते हैं, ऑल अप टू you. उसके बाद मोर में जाके गाइज आपको time lapse, panorama, macro shot और एक्सपर्ट मोड देखने को मिलता है, यानी कि अगर आप मैनुअली कैमरा को ऑपरेट करना चाहते हैं, मैनुअली कैमरा यूज करना चाहते हैं, तो यहाँ पे shutter speed, I S O, white balance, auto focus, सारी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सब कुछ आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। एंड गाइज मान लीजिए आप वीडियो चला रहे हैं तो वीडियो में गाइज आप फ्लैश ऑन कर सकते हैं। फ्लैश ऑन नहीं करना चाहते तो आप पीछे की लाइट यानी कि ग्लिफ ऑन कर सकते हैं, और ग्लिफ जब आप ऑन करेंगे तो पीछे की लाइटें कुछ इस तरह की ऑन हो जाती है। तो ये जब काम आता है, जब आप क्लोजअप शॉट लेंगे, पोर्ट्रेट फोटोग्राफी करेंगे ना क्लोजअप शॉट में, तब आपके काम आएगा। तो तमाम सेटिंग्स गाइज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है और अलग-अलग मोड्स के हिसाब से मिलते हैं। कोई फोटो मोड में अलग है, वीडियो मोड में अलग है, ऑल अप टू यू आप कैसे जो है सेटिंग करना चाहते हैं। और ये इंटरफेस काफ़ी हद तक जो है एप्पल से मिलता जुलता है, यानी कि अगर आप आईफोन यूज़ कर रहे हैं तो आपको याद आ जाएगी कि उसमें जो है ऐसा इंटरफेस हमें देखने को मिलता है। बाकी गाइस अगर आप इस फोन की एक्स्ट्रा सेटिंग्स में जाना चाहते हैं तो आप इस तरह से स्वाइप डाउन का बटन दबा के यहाँ पे तीन डॉट है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप सारी कैमरा सेटिंग्स एक्सेस कर सकते हैं कि कौन सा वीडियो मोड चाहिए आपको, कितनी रेजोल्यूशन चाहिए, सारी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। एंड गाइस अगर आप वीडियो शूट करें और अगर आप स्टेबलाइजेशन mode ऑन करते हैं तो यहाँ पे आपको एक बटन दे रखा है कोने में, इस पे अगर आप टैप करेंगे तो स्टेबलाइजेशन mode ऑन हो जाता है और जो फ्रेम है हमारा थोड़ा सा जूम हो जाता है। और ये जो सेंटर में आप देख रहे हैं रेड कलर का, ये है रिकॉर्डिंग लाइट, ये बहुत अच्छी लगी। मान लीजिए मैं वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ इस तरह से, तो पीछे की तरफ जो है यहाँ पे रिकॉर्डिंग लाइट जलनी शुरू हो जाती है। ये रिकॉर्डिंग लाइट ये दर्शाते हैं कि हमारी वीडियो जो है रिकॉर्ड हो रही है। तो ये भी बहुत अच्छी मेरे को चीज़ लगी जो आजकल किसी फोन में हमें देखने को नहीं मिलती। बहुत इंप्रेसिव या फिर बहुत ही कैची जो है ये चीज़ कंपनी ने इसमें डाल के दी है। ऑलराइट, तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले फ्रंट कैमरा से। फ्रंट कैमरा से मैंने कुछ फोटोज और वीडियोस के सैंपल्स लिए हैं, पोर्ट्रेट mode भी लिया, व्लॉगिंग स्टाइल में भी शूट करा है। तो देखते हैं कैसा जो ओवरऑल क्वालिटी है फ्रंट कैमरा की, फिर आपको बेटर आइडिया होगा फ्रंट कैमरा कितना इसका पानी में है कितना नहीं है।
तो गाइस अब मैं टेस्ट कर रहा हूँ फ्रंट कैमरा, और फ्रंट कैमरा में जो सपोर्टेड रेजोल्यूशन है वो है full H D thirty frame per second की स्पीड पर, और आपको कोई भी स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलती। तो अगर आप व्लॉगिंग करने की सोच रहे हैं और इस तरह से कैमरा मूव करेंगे या फिर कोई भी ऐसा शॉट लेते हैं जिसमें आपको ज़्यादा मूवमेंट करने है तो आपको स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलेगी। एंड गाइज यहाँ जहाँ मैं शूट करूँ यहाँ हीट बहुत ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे होगा 33 के आसपास या फिर 35 के आसपास टेम्परेचर, तो कैमरा जो है हीट हो रहा है, फोन जो है हीट हो रहा है। तो ये एक ड्रॉबैक मेरे को लगा। मैं पिछले 15-20 मिनट से जो है ये कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, ये फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ और हीट हो रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो ये एक ड्रॉबैक लग रहा है कि शायद ज़्यादा यूज़ करने पर जो है ये जो फ़ोन है हीट करे। बाकी ओवरऑल जो क्वालिटी है, saturation, contrast, sharpness, H D R range, overall आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलने वाली है फ्रंट कैमरा से अगर आप इस तरह से व्लॉगिंग स्टाइल में वीडियो बनाते हैं तो।
अब सेम व्लॉगिंग स्टाइल में वीडियो मैंने रात को भी शूट करके देखी, बट जो रात की क्वालिटी है ना वीडियो की वो बहुत ही ज़्यादा एवरेज है। अगर आप ध्यान से देखें तो मेरे बैकग्राउंड में जो साइन बोर्ड्स हैं या फिर जितने भी आप एलिमेंट्स देख रहे हैं उनमें डिटेल नहीं है, वो बहुत ज़्यादा जो है लेस डिटेल के साथ है। या फिर आप वीडियो में ओवरऑल भी देखें तो ग्रेन्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ही ज़्यादा जो है बूस्ट करनी पड़ रही है लाइटिंग कैमरा को। तो ये एक ड्रॉबैक मेरे को लगा। इसके बाद गाइज मैंने टेस्ट किया फ्रंट कैमरा से फ़ोटोज़ को, और डे टाइम में नो डाउट फ़ोटोज़ मेरे को बहुत ही अच्छी लगी। अभी हो सकता है आपकी स्क्रीन पे फ़ोटोज़ बहुत छोटी दिखाई दे रही हो, बट मैंने आगे अच्छे से जूम करके डिटेल में भी दिखाया कि फ़ोटोज़ कैसी है। तो जैसे जैसे आप देखेंगे आगे आपको आइडिया हो जाएगा कि कितनी डिटेल में ये फ़ोटोज़ हमने कैप्चर कर रही है। तो फ्रंट कैमरा से पोर्ट्रेट mode की बात करो या फिर नॉर्मल mode की बात करो, दोनों में मेरे को फ़ोटोज़ सच में अच्छी लगी। बट जो नाइट mode में फ़ोटोज़ है वो एवरेज है। देखो गाइस जो क्वालिटी वीडियो में थी सेम फ़ोटोज़ में भी देख सकते हैं आप कि फ़ोटोज़ में डिटेल नहीं है। अब मैं आपको गाइस फ़ोटोज़ को जूम करके दिखाता हूँ, उससे आपको बेटर आइडिया होगा। देखो गाइस ये फ़ोटो मैंने डे टाइम में दोपहर के वक्त लिया फ्रंट कैमरा से, और आप जूम करके देख सकते हैं कि फ़ोटोज़ में फ्रंट कैमरा के अकॉर्डिंग काफ़ी हद तक अच्छी डिटेल्स है। चाहे आप बैकग्राउंड में कलर्स देखें, फोकस देखें, शार्पनेस देखें, काफ़ी हद तक इंप्रेसिव है एक फ्रंट कैमरा के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं ये भी नहीं कहूँगा कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही मज़ा आ गया, ऐसा तो नहीं है, बट हाँ नाइट mode के कंपैरिजन में काफ़ी इंप्रूव्ड है। डे टाइम में अच्छी फ़ोटोज़ लेता है और प्राइस सेगमेंट के हिसाब से जो हमें कैमरा डिलीवर कर रहा है क्वालिटी फ्रंट कैमरा से, वो सच में अमेजिंग है। मतलब मेरे को तो अच्छी लगी, क्योंकि गाइस बहुत सारे कैमराज में मैंने देखा है, स्पेशली इस प्राइस सेगमेंट में, जब वो फ्रंट कैमरा से फोटोज़ खींचते हैं ना, तो वो कलर्स बहुत या तो बूस्ट कर देंगे या फिर फेस टोन सही नहीं आती या फिर पोर्ट्रेट mode में वो फिनिशिंग वाली बात नहीं होती। बट अगर आप ध्यान से देखें इस फोटो में सब्जेक्ट और बैकग्राउंड काफ़ी अच्छे से सेपरेट हो रखा है, तो ये चीज़ जो है ना काफ़ी बढ़िया मेरे को लगी। जो फिनिशिंग है वो सच में अच्छी है, पोर्ट्रेट mode में हो या फिर नॉर्मल फोटोज़ वाले mode में हो। अगर आप नाइट mode में भी देखेंगे, अगर लाइटिंग कंडीशन अच्छी है तो आपको फोटोज़ बढ़िया देखने को मिलेगी, बट अगर लाइटिंग कंडीशन बेकार हुई तो हो सकता है गाइज आपको जो है फोटोज़ की क्वालिटी एवरेज देखने को मिले फ्रंट कैमरा से।
ओके गाइज, तो फ्रंट टोटली टेस्ट कर लिए, देख लिया आपने कैसे सैंपल्स हैं। अब बैक की तरफ चलते हैं। पीछे की तरफ दो कैमरा सेटअप है और ये थोड़ा थोड़ा ना, मतलब थोड़ा क्या ज़्यादा ही लगता है, आईफोन की तरह लगता है to be very honest. IPhone 12 ये जो सीरीज आई थी ना, स्क्वायर लुक वैसी है, बट है बड़ा। ये देखो ये 13 प्रो है, इससे भी बड़ा है और चौड़ा भी ज़्यादा है। तो पीछे दो कैमरा सेटअप्स हैं और देखते हैं क्वालिटी अब इसकी कैसी है। फोटोज और वीडियो सब टेस्ट किया है मैंने, नाइट mode भी इवन टेस्ट करा है, सब कुछ देखते हैं कैसी क्वालिटी हमें बैक कैमरा से देखने को मिलती है।
तो ये शॉट्स मैंने लिए हैं पॉइंट सिक्स जूम पर और वाइड एंगल प्रोस्पेक्टिव है, और इसमें वाइड एंगल में गाइस डे टाइम में क्वालिटी इंप्रेसिव है। अब ये शॉट ऐसा लग रहा है जैसे मैंने फ़ोन को किसी Tripod पर माउंट करके शॉट लिया हो, बट ये मैं हाथ से शॉट ले रहा हूँ और ये इसलिए स्मूथ लग रहा है क्योंकि गाइस हमें वाइड एंगल में भी वीडियो स्टेबलाइजेशन का फीचर देखने को मिलता है। तो आप बैक कैमरा से जब भी वीडियो बनाएंगे आपकी वीडियो काफ़ी स्टेबलाइज देखने को मिलेगी। एंड उसके बाद मैंने चेंज किया mode वन एक्स पर, और वन एक्स पर क्वालिटी ना वाइड एंगल के कंपैरिजन में ज़्यादा बेटर है। आपको डिटेल्स अच्छी देखने को मिलेगी, ओवरऑल जो कलर्स हैं या फिर जो ओवरऑल सेचुरेशन है वो ज़्यादा बेटर मेरे को लगा। मतलब ओवरऑल जो इंप्रेसिव लुक मेरे को ना ज़्यादा वन एक्स में लगी। और गाइज वन एक्स के बाद मैंने जूम किया टू एक्स पर, और टू एक्स पर भी क्वालिटी काफ़ी हद तक बरकरार थी, बट उतनी अच्छी नहीं लगी जितनी वन एक्स पर लगी मेरे को। तो दोनों में मेरे को स्लाइटली फ़र्क लगा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत फ़र्क मेरे को देखने को मिला। अब बात आती है इस कैमरा से, इस फ़ोन से हम जूम कितना ज़्यादा करते हैं। तो अब मैं आपको इसमें टेन एक्स तक जूम करके दिखाता हूँ और उससे आपको बेहतर आइडिया होगा कितना हम बेहतरीन जूम इसमें कर सकते हैं। तो गाइस जैसे ही मैंने जूम किया टेन एक्स पर क्वालिटी काफ़ी ख़राब हो चुकी थी। अभी ये जूम टेन एक्स पर है, फिर मैं वापस से 5x पर लेके आया और अब ये 5x पर है। फिर मैं गाइज वापस से 2x पर लेके आया। तो आप देख सकते हैं अलग अलग जूम पर अलग अलग क्वालिटी जो है ये कैमरा डिलीवर करता है। और स्टेबलाइजेशन को टेस्ट करने के लिए मैंने एक कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से एक नॉर्मल वॉक के साथ इस कैमरे को यूज़ करते हुए टेस्ट किया और स्टेबलाइजेशन मेरे को काफ़ी इंप्रेसिव लगी। जैसे जैसे मैं मूवमेंट कर रहा था स्मूथनेस हर जगह देखने को मिल रही थी, कोई भी इशू मेरे को देखने को नहीं मिला। जैसे कि आप देख सकते हैं वॉक कर रहा हूँ, इधर उधर मूव कर रहा हूँ या फिर जैसे भी इसको मूव कर रहा हूँ हर जगह से अच्छी स्टेबलाइजेशन कर रहा है, चाहे वाइड एंगल हो, वन एक्स हो या फिर टू एक्स हो। एंड गाइज अब बात करते हैं फोटोज़ की। एंड ये कुछ फोटोज़ के सैम्पल्स हैं जो मैंने अलग अलग मैग्निफिकेशन पे लिए हैं, पॉइंट सिक्स पे, वन एक्स पे, टू एक्स पे। और बैक कैमरा में ना गाइज आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, या तो आप 12 मेगापिक्सल वाले कैमरा पे शूट कर सकते हैं या फिर 50 वाले पे कर सकते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा डिटेल चाहिए हो, आप अच्छी क्वालिटी चाहते हैं तो आप 50 मेगापिक्सल वाले पे जो है शिफ्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप 12 मेगापिक्सल पे शूट करके जो है काफ़ी स्टोरेज बचा सकते हैं। तो मैंने काफ़ी तरह के सैंपल शूट किए, लैंडस्केप में, पोर्ट्रेट में, अपनी फ़ोटोज़ खींच के देखी और नॉर्मली भी फ़ोटोज़ खींच के देखी, तो मेरे को ओवरऑल जो बैक कैमरा से फ़ोटोज़ की क्वालिटी है काफ़ी इंप्रेसिव लगी, चाहे वाइड एंगल हो, वन एक्स हो, टू एक्स हो। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अपनी फ़ोटो भी पहले वाइड एंगल पे ली, फिर वन एक्स पे ली, फिर टू एक्स पर ली। तो उससे ना हमें काफ़ी ज़्यादा जो है फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है, कोई भी चीज़ शूट करने में हमें बहुत आसानी होती है। तो तीनों में अच्छी क्वालिटी जो है फ़ोटोज़ में इस कैमरा ने डिलीवर करी। उसके बाद गाइज मैंने टेस्ट किया पोर्ट्रेट mode और आप देख सकते हैं पोर्ट्रेट mode में भी काफ़ी बढ़िया जो है बैकग्राउंड में अच्छा डेप्थ क्रिएट करा। पोर्ट्रेट mode में हमें दो mode देखने को मिलते हैं, वन एक्स और टू एक्स, तो आप अपने अकॉर्डिंग शूट कर सकते हैं। अब मैं गाइज आपको फोटोज़ को जूम करके दिखाता हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि गाइज जब आप जूम करके देखेंगे आपको बेटर अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर दिखेगा कि कितनी डिटेल जो है इस फोटो में है। जो मैं आपको बोल रहा हूँ क्या वो सच में इन फोटोज़ में दिख रहा है, वो आप खुद देख सकते हैं कि क्वालिटी कैसी है। मैंने जो गाइस बेस्ट फोटोज़ है ना वो अलग से शॉर्टलिस्ट करके जूम करके दिखाई है, ताकि आपको बेटर आइडिया हो जाए कि क्वालिटी इसकी ओवरऑल कैसी है। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि पोर्ट्रेट mode में भी जो सब्जेक्ट और बैकग्राउंड में सेपरेशन है वो काफ़ी फिनिशिंग से है, फेस टोन काफ़ी अच्छा है, कलर्स काफ़ी न्यूट्रल हैं, फेस पे ओवरलाइट नहीं है, मतलब हर चीज़ जो है ना काफ़ी बढ़िया अच्छे से डिफाइन हो रही है फोटो में। पोर्ट्रेट mode मेरे को सबसे ज़्यादा बेहतर लगा इस फ़ोन का। I don't know इस फोटो में ऐसा क्या है, बट मेरे को खुद की अपनी फ़ोटोज़ बहुत अच्छी लगी। यूजली मेरे को एंड्रॉयड फ़ोन में बहुत कम फ़ोन पसंद आते हैं, यूजली मेरे को आईफोन ज़्यादा बेटर लगता है फ़ोटोज़ लेने के मामले में, बट जिस प्राइस सेगमेंट में ये फ़ोन जो है फ़ोटोज़ डिलीवर कर रहा है ना वो सच में इंप्रेसिव मेरे को लगी, स्पेशली पोर्ट्रेट mode या फिर नॉर्मल mode में। फोटोज़ के बाद गाइज मैंने टेस्ट किया इसका स्लो मोशन mode, जिसमें हमें दो mode देखने को मिलते हैं, वन एक्स और two X. And as you can see दोनों में स्लो मोशन काफ़ी हद तक बढ़िया है, बट टू एक्स में ज़्यादा अच्छा नहीं है, वन एक्स तक स्लो मोशन ठीक रहता है।
अब चलते हैं नेक्स्ट mode की तरफ और वो है नाइट mode, जहां असली एग्जाम होता है मोस्टली फ़ोन कैमरास का। और इस फ़ोन का कैमरा नाइट mode में ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। देखिए गाइस, बीकानेर का तो बोर्ड ही नहीं दिख रहा, पूरा वाइट हो रखा है वाइड एंगल mode में। फिर मैंने चेंज किया इसे वन एक्स पर और वन एक्स पर डिटेल काफ़ी हद तक इंप्रूव हो चुकी थी पॉइंट सिक्स के कंपैरिजन में, यानी कि वाइड एंगल पर आपको नाइट mode में ज़्यादा अच्छी वीडियो क्वालिटी नहीं देखने को मिलेगी। वन एक्स पर फिर भी आपको थोड़ी बहुत अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। अब एग्जाम्पल के लिए मैंने ये वीडियो वाइड एंगल पर रिकॉर्ड करी है और आप देख सकते हैं लाइटिंग काफ़ी ज़्यादा कम है। फिर मैंने चेंज किया इसे वन एक्स पर और क्वालिटी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा इंप्रूव्ड है, फ़र्क आपके सामने है। फिर मैंने इसको चेंज किया टू एक्स पर और और भी जूम करने पर क्वालिटी काफ़ी हद तक इंप्रूव्ड थी, बट वन एक्स की क्वालिटी नाइट mode में ज़्यादा बेटर है। अब बात रह जाती है गाइस नाइट mode में स्लो मोशन वीडियो की। तो ये सैंपल जो है मैंने बहुत ही लो लाइट सिचुएशन में शूट किया, बिल्कुल लाइट नहीं थी आसपास, बहुत दूर दूर तक लाइट थी। तो लाइटिंग अगर अच्छी हो तो वीडियो और अच्छे से इंप्रूव हो जाएगी। तो नाइट mode में जब भी आप इससे स्लो मोशन वीडियो बनाएंगे तो मेक श्योर आप जिस भी जगह बनाएं वहाँ लाइटिंग अच्छी हो। अगर लाइटिंग अच्छी नहीं होगी तो वीडियो बढ़िया नहीं बनेगी, ग्रेन्स आएंगे, डिटेल्स कम आएगी, बट ये अपना काम जरूर करेगा, स्लो मोशन करके दे देगा। बट ऑलवेज प्रेफर जहाँ पे बढ़िया लाइटिंग हो वहाँ ये अच्छा काम कर सकता है। चलिए अब चलते हैं नाइट mode में फ़ोटोज़ की तरफ। तो ये कुछ फ़ोटोज़ के सैम्पल्स हैं जो मैंने अलग-अलग mode में शूट करे हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी दिखाया पॉइंट सिक्स, वन एक्स और टू एक्स, इस तरह के क्राइटेरिया से मैंने अलग-अलग फ़ोटोज़ को लगाया है, जिससे आपको बेटर आइडिया होगा कि ये नाइट mode में कैसा परफॉर्म करता है। और ये सभी फ़ोटोज़ जिस सिचुएशन में मैंने ली वहाँ पे लाइटिंग काफ़ी ज़्यादा कम थी, बहुत अच्छी लाइटिंग नहीं थी और उसके हिसाब से इसने अच्छी फ़ोटोज़ कैप्चर करके दी नाइट mode में। आप देखिएगा ये फ़ोटो बहुत अच्छी लाइटिंग में मैंने ली है, मॉल के अंदर लिया, तो काफ़ी डिटेल जो है इन फोटोज़ में है। तो जहाँ कम लाइटिंग होती है वहाँ थोड़े से ग्रेन्स छोड़ देता है और जहाँ पे लाइटिंग अच्छी होती है वहाँ नाइट mode में आपको बढ़िया क्वालिटी निकाल के देता है। अब अगर आप ध्यान से देखिएगा जो इस फोटो में बैकग्राउंड में ट्रीज़ है ना, उनमें अंदर डिटेल नहीं है, वो सही से नहीं दिख रहे हैं। तो जो डार्क एरिया और जो लाइट एरिया है ना, उसमें काफ़ी आपको फ़र्क देखने को मिलेगा नाइट mode में डिटेल के मामले में। बट एक कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं देखूँ ना, अगर हमें प्रोफेशनल फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना तो एवरेज है नाइट mode अगर लाइटिंग ना हो। लाइटिंग अच्छी हो तो नो डाउट काफ़ी अच्छी क्वालिटी की जो है ये फोटोज़ डिलीवर कर सकता है कैमरा। अच्छा, कैमरे के अलावा जिस चीज़ के लिए ये मशहूर है, यानी कि ये, इसका एक क्लोजर लुक आपको दिखाता हूँ। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, मज़ा आया मेरे को ये, मतलब देख के ना काफ़ी इंप्रेसिव लगा। और मैंने सच्ची बताऊँ ना, कैमरा रिव्यू करने के अलावा इस चीज़ के लिए भी इसको खरीदा है, थोड़ा शौक पूरा करके देखें, कुछ नया देखते हैं, बाकी कितना टाइम ये जो है हमारे शौक पूरे करता है, फिर बोर तो हो ही जाता है इंसान एक ना एक दिन इस चीज़ से। आइए मैं आपको इसका क्लोजर लुक दिखाता हूँ। तो ग्लिफ इंटरफेस में हमें दस रिंगटोन देखने को मिलते हैं। सबसे फेवरेट मेरे को ये लगी जो मैंने अभी सेट कर रखी है, ये प्लॉट वाली।
उसके बाद नेक्स्ट और भी बहुत सारी है, ये देखो। नेक्स्ट, मतलब अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हैं कैसी लाइटिंग आपको चाहिए। ये भी काफ़ी कमाल किया है ग्लिफ इंटरफेस ना, मतलब कुछ अलग ही इन्होंने निकाला है जो कि सच में इंप्रेसिव है और काफ़ी लोगों को इंप्रेस कर रहा है। तो अपने अकॉर्डिंग आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, बट हाँ सच में ये जो है ना काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव मेरे को लगा। बैक पैनल जो है ग्लास में, और ग्लास के साथ साथ ये चीज़ जो इन्होंने इसमें डाली है ना, मस्त लगी मेरे को, काफ़ी अच्छी लगी। तो जेन्युइनली गाइज मैं अपना रिव्यू दूं, मैंने इसको इतने दिन यूज़ किया तो देखो फ़ोन अच्छा है, कैमरा क्वालिटी बढ़िया है, हार्डवेयर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ग्लिफ इंटरफेस बहुत मज़ेदार है, मतलब मज़ा आता है, फ़ोन वोन बजता है तो अच्छा लगता है, लाइट वाइट जलती है तो कुछ नया देखने को मिलता है। खैर इससे भी थोड़े टाइम में बंदा बोर हो ही जाता है। बट गाइज जो कैमरा है ना वो हीट बहुत करता है फ़ोन। अगर आप लॉन्ग टर्म में इस फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं ना, गर्मी में खासकर गर्म इतना हो जाएगा, जैसे आईफोन में होता है ना, आईफोन में भी ये प्रॉब्लम है, ज़्यादा देर तक आप वीडियो बनाओगे गर्म हो जाएगा, इसमें भी यही हाल है। और गाइज इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर के ग्लिच है ना बहुत ज़्यादा, सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। गूगल मैप ठीक से काम नहीं करता, रिफ्रेश रेट जो है डिस्प्ले का 120 हर्ट्ज तो है बट हर ऐप के साथ ठीक से काम नहीं करता। तो छोटे छोटे बग्स बहुत सारे हैं इसमें जो आई थिंक आने वाले टाइम में कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक हो जाएंगे। बट हार्डवेयर टॉप नॉच लगाया मैंने। खैर मैक्स वेरिएंट लिया 256 और ट्वेल्व जीबी रैम वाला, बट जो सॉफ्टवेयर में इश्यूज है वो बहुत ज़्यादा है। और कैमरा जो है उसका User Interface बहुत आसान है, ईजी टू अंडरस्टैंड, आपको समझ आ जाएगा। थोड़ी थोड़ी आईफोन की फील देता है बट ठीक है, मज़ेदार है। और नई अपडेट आने के बाद तो अच्छा हो गया कैमरा, मतलब पोर्ट्रेट मोड वगैरह मैंने हर चीज़ अच्छे से टेस्ट करी थी, बढ़िया लगा। तो ओवरऑल ना मेरे को देखो फोन तो इंप्रेसिव लगा। अब thirty three thirty four thousand के आसपास हमें जो रेंज मिल रही है और इस तरह का ग्लिफ इंटरफेस और कैमरा क्वालिटी मिल रही है तो मेरे को अच्छा लगा, जेन्युइनली अच्छा लगा। बस इसका सॉफ्टवेयर के बग्स वो ठीक हो जाए तो ये फ़ोन मस्त मतलब सेल होने वाला है, मतलब मस्त बढ़िया मार्केट में परफॉर्म कर सकता है, क्योंकि हर कंपनी आगे तो काम कर रही है, अच्छे अच्छे डिस्प्ले लगा रही है। ये इकलौता ब्रांड है जिसने बैक में कुछ करके दिखाया और सच में इंप्रेसिव है। ये ग्लास पैनल जो है ना बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। तो खैर ये मेरा ओपिनियन है, मेरे को ये फ़ोन जो है अच्छा लगा, जेन्युइनली बताऊं। थोड़े थोड़े ड्रॉबैक्स मैंने आपको बताई दिए जो मेरे को लगे, बाकी ऑल अप टू यू, आपको ये सैंपल्स कैसे लगे, ये फ़ोन कैसा लगा, नीचे कमेंट करके मेरे को जरूर बताएं कि नथिंग फ़ोन के सैंपल आपको कैसे लगे। एंड गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और इसके अलावा कौन से फ़ोन के आप सैंपल चाहते हैं, कौन से फ़ोन का कैमरा टेस्ट चाहते हैं मुझे, वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में। Stay tune until next video. और बाकी मैं तब तक इसको और यूज़ करके देखता हूँ कि मज़ा आता है या नहीं आता। ओके।